ओम सिरीगनी शायनमा दोस्तू एश्ट्रो समाधान यूट्यूब चैनल में आपका हारदिक स्वागत है दोस्तू आज की इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं पांच अगस्त सनिवार के राशी फल के बारे में कि यह दिन सिंग राशी वालों के लिए कैसा रहने वाला है किन किन चीजों से इनको फाइदा होगा किन किन चीजों से इनको सावधान रहना होगा इनकी लव लाइफ कैसी रहेगी करियर कैसा रहेगा बिजनिस और वियापार कैसा रहेगा और स्वास्थ की महत्पपूर्ण जानकरी हम आपको देंगे और इस वीडियो के यंत में हम आपको एक उपाई भी बताएंगे जिससे आप अपने आज के दिन को और भी अच्छा और भैतर बना सकें दोस्तो आगे वीडियो सुरू करने से पहले मेरी आप लोगों से रिक्वेस्ट है अगर आप हमारे इस चैनल पर नए हैं तो चैनल सब्सक्राइब करें साथ में नोटिफिकेशन बैल को भी दबाएं जिससे समय समय पर आप लोगों तक हमारी नेने वीडियो पहुंश सके चलि दोस्तो बात करते हैं कैसा रहेगा सिंग रासी वालों के लिए सनिवार का दिन सबसे पहले बात करते हैं कि आपके लिए आज पॉजिटिव रहने वाला हैं दोस्तो आज आपके मित्रों का आपको भरपूर शेयोग प्राप्ध होगा जो आपको काफी सकारात्मक्षोच के साथ आगे बढ़ने के लिए काफी प्रत्साहित करेंगे दोस्तो आपको अपने करचित्र में आज कई कारों के लिए अधिक अनुकूलता महसूस होगी दोस्तो आज का दिन आर्थिक दरिष्टी कॉन से आपके लिए बहुती अच्छा दिन रहने वाला है जिससे आपका मन बहुती प्रसन रहेगा दोस्तो आपके आर्थिक इस्तिती में काफी अनुकूल बदलाव आएंगे और आपके वेविसाय में विवरत दी होगी आमंदनी के स्रोत में इजाफा होगा और आप आर्थिक तोर पर आज अच्छा समंजस बना कर रख पाएंगे दोस्तो आपकी मुलाकात अपने मामा और मौशी के परिवार से आज हो सकती है जिन से मिन कर आपको काफी खुसी होगी और वहें आपके किसी काम में काफी मदद भी करेंगे जा दोस्तो साथिसाथ धर्मिक क्रिया कलापों में विविरत दी होगी और आप उनके ऊपर खर्च भी कर सकते हैं शंगर्स करने के बाद कारों में आपको सफलता आज अवस्से ही प्राप्त होगी यदि आप किसी यात्रा के लिए जाने के इक्षा रखते हैं तो वह भी प्रियास करने में आपको सफलता मिलेगी यदि आप कारे छित्र में अपनी मेहनत जारी रखते हैं त बस आपको अपना अच्छा प्रदसन प्रतेक छित्र में देना होगा ताकि आप उसके पैणाम सरूप प्राप्त हुए हर सुक को अच्छे से भोग सकें और इसी कारण आपका मनोबल भी बड़ेगा जिसके कारण आप काफी उत्सा में रहेंगे और अपनी उर्जा के बल पर आप हर चिनोतियों का डट कर सामना भी करेंगे और उस पर आपको सफलता भी प्राप्त होगी जिससे आपके खुसी दूग नहीं हो जाएगी और आपका दिन काफी आनंद में बीतेगा दोस्तो बात कर लेते हैं आज आपके लिए क्या नेगेटिव हो सकता है दोस्तो आप आपके लिए आवशक होगा कि आप किसी भी निर्णे को लेने से पहले अपना पूरा समयले और सोच समझ कर ही समस्याओं का हल निकाले और समस्याओं को हल करने के लिए प्रियाप्त संसादनों को जुटाएं दोस्तो परिवारिक जीवन में आज चिंताओं की व्रद्दी ह हो सकती हैं यदि आप सब को साथ लेकर चलेंगे तो समस्याओं धीरे धीरे काबू में आ जाएंगे या दोस्तो साथी साथ पैसे के लेंदेन में भी आज आपको साथदानी रखना आती आवसक हैं तता किसी भी अन्य व्यक्ति को धन देना नुकसान दायक हो सकता है इस दि कर लेना होगा यह आपके लिए काफी फाइदेबंद साबित होगा दोस्तो साथी साथ क्रोध पर नियंतन एम वानी पर आपको आज सैयम रखनी की अति आवसक्ता है अन्य था विवाद की इस्तितियां बन सकती हैं परिवार का माहौल आपके अनुकूल रहेगा लेकिन ध् अपने जीवन में कुछ समझोतों के लिए तैयार रहना होगा अन्य था इस्तिती आपके नियंतन से बहार हो सकती हैं आपको परिवार के लोगों के साथ धन संबंदित समस्याओं को भी सुलजाना होगा और अपनी और से अधिक से अधिक योगदान करने के लिए भी तैया रहना होगा दोस्तों साथि साथ उच्च सिक्षा के लिए प्रियासरत लोगों को भी अभी थोड़ा प्रियास और जारी रखना होगा तथा पृतिक्षा करनी होगी कूंकि फिलाल उनके लिए अधिक अच्छा आफसर दिखाई नहीं दे रहां लेकिन आपको हिम्मत हारने कि बिल्कुल भी आवशकता नहीं है क्योंकि महनत कभी व्यर्थ नहीं जाती दोस्तो बात करते हैं आज आपकी लव लाइफ कैसी रहने वाली है दोस्तो यदि आप अपने प्रेमी प्रेमी का को प्रपोज करना चाते हैं तो कर सकते हैं या फिर अपने मन की बात शेयर करना चाते हैं तो वह भी कर सकते हैं इसके लिए समय काफी अनुकूल है दोस्तो आज आपके प्रेम संबंद काफी मजबूत होंगे आपसी संबंदों में घनिश्टता आपको एक नई इस्पूर्ती प्रदान करेगी जीवन साती का भी आज आपको पूरा शेयोग प्राप्त होगा साथ साथ विवायत जातकों के लिए भी आज का दिन बहुती अच्छा दिन रहने वाला है दोस्तो आज का दिन आपके प्रेम जीवन के लिए बहुती अच्छा दिन रहने वाला है दोस्तो बात कर लेते हैं आज आपका वैवसाय केरियर कैसा रहने वाला हैं दोस्तो वैवसाय धंदे में आज आर्थिक लाब और नोकरी में तरक्की के अनेको योग बन रहे हैं ग्रहनक शत्रों के अनुकूल रहने से आस्मिक धनलाब के भी आज अनेको योग बन रहे हैं दोस्तो आपको पैसे के लेंदेन में भी अधिक फायदा होगा रुके हुए सभी कार्रे आज आपके पूर्ण होंगे और धनलाब की आज अच्छी इस्तिती रहेगी जिससे आपका मन बहुती प्रसन रहेगा दोस्तो वैपार विस्तार की आज आप नहीं योजने बनेंगे वैपार को लेकर भी आज आप किसी यात्रा पर जा सकते हैं जो आपके लिए काफी लाबदाएक साबित होंगी दोस्तो साथी साथ आज आप प्रॉपर्टी में भी निवेस कर सकते हैं जो भविस्ते में चल कर आपके लिए काफी लाबदाएक साबित होंगे नोकरी करने वाले जातकों के लिए भी आज का दिन बहुती अच्छा दिन रहने वाला है दोस्तो बात कर लेते हैं आज आपका स्वास्थ कैसा रहने वाला है दोस्तो बुद्धिमानी से आप उरजा सकती का प्रियोग करें ताकि आपको सारेरिक रूप से कोई परिसानी ना हो और आपका जीवन काफी खुस में बना रहे दोस्तो साती सात यदि आप उम्र दराज हैं तो संभव है कि आज आपको कुछ सेयत के मामलों में अधिक नियमित होने की आवशक्ता पढ़ सकती है जिससे आज आपको कुछ योगा सुनों का भी सहारा लेना पढ़ सकता है और साथिसाथ आपको अपने खानपान पर भी विशेश रूप से ध्यान देने की आवज सकता पड़ सकती है दोस्तो साथिसाथ अपने स्वास्त को और भी अच्छा रखने के लिए आप रोजाना योग करें, वयाम करें, स्वस्त रहें दोस्तो आप बात कर लेते हैं, आज आपके लिए विशेश रुपाय क्या है, दोस्तो आज आप इशनान आदिश निर्वत्र होने के बाद, अपनी लंबाई के अनुसार काला धागा लें, और आप इस काले धागे को एक नारियल पर लपेट लें, इसके बाद आप इसकी करने से भगवान шनिदेव बहुत जल्द प्रसन होकर आपके समस्त कष्टों को दूर करेंगे, जो वे आपके जीवन में परिशानियों कांट करेंगे, और आपके ऐसा करने से जल्दी ही सुब फालो की प्राप्ति होंगी, और आपके सबी कार्रे बहुत यासनि से भगवा शनिदेव का सिर्वाद आपको प्राप्त हो सच्चे दिल से कमें स्बोक्स में जै शनिदेव वश्च लिखें और वीडियो को लाइक करना ना भूलें धन्यवाद